Hello friends, welcome to my YouTube channel. दोस्तों, इस वीडियो के अंदर अभी हम लोग GST यानी वस्तु या सेवा कर से रिलेटेड तीस ऐसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखने वाले हैं, जो कि आपके हर एग्जाम में यहाँ से एक से दो क्वेश्चन जरूर पूछे जाते हैं। तो आप इस वीडियो को बहुत ध्यान से लास्ट तक देखिए। चैनल पर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, जो पास वाले घंटे का निशान है उसे भी ऑन कर दें, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए यहाँ पर हमारा पहला क्वेश्चन है, विश्व में GST सर्वप्रथम कहाँ पर लागू हुआ था? तो देखिए विश्व में GST जो सबसे पहले लागू हुआ था वो लागू हुआ था फ्रांस में, और कब लागू हुआ था? तो ये लागू हुआ था उन्नीस सौ चौवन में, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर टू है, भारत में GST निम्नलिखित में से कब लागू हुआ था? तो देखिए भारत में जो GST लागू हुआ था वो लागू हुआ था एक जुलाई 2017 को। कब लागू हुआ था? एक जुलाई 2017 को ये भारत में GST लागू हुआ था, ठीक है, ये करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर थ्री है, भारत का GST किस देश के मॉडल पर आधारित है? तो देखिए भारत का जो GST है ये कनाडा देश के मॉडल पर आधारित है, ठीक है, सी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस संविधान संशोधन के तहत जीएसटी बिल पारित हुआ था? तो देखिए जो जीएसटी बिल पारित हुआ था वो पारित हुआ था एक सौ बाईसवां संविधान संशोधन के तहत, ठीक है, बी करेक्ट हो जाएगा। GST का फुल फॉर्म क्या होता है? तो देखिए GST का जो फुल फॉर्म होता है वो होता है goods and service tax जो है ये GST का फुल फॉर्म होता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, जीएसटी परिषद में कुल कितने सदस्य सम्मिलित हैं? तो देखिए जीएसटी परिषद में ये कुल तैंतीस सदस्य मतलब सदस्य जो है सम्मिलित हैं, ठीक है, ये करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, भारत में GST सबसे पहले किस राज्य में लागू हुआ था? तो देखिए भारत में जो GST लागू हुआ था वो सबसे पहले असम राज्य में लागू हुआ था, और कब लागू हुआ था? तो ये लागू हुआ था बारह अगस्त 2016 को जो है ये भारत में सबसे पहले GST लागू हुआ था, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, GST लागू करने वाला भारत का दूसरा राज्य कौन बना था? तो देखिए GST लागू करने वाला जो भारत का दूसरा राज्य बना था वो बना था बिहार राज्य, ठीक है। और GST लागू करने वाला पहला राज्य कौन बना था? तो पहला राज्य असम बना था, दूसरा राज्य बिहार बना था, और अंतिम राज्य कौन बना था? तो अंतिम राज्य ये जम्मू कश्मीर बना था, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, लोकसभा के द्वारा जीएसटी बिल कब पारित हुआ था? तो देखिए लोकसभा के द्वारा जो जीएसटी बिल पारित हुआ था वो पारित हुआ था तीन अगस्त 2016 को। कब पारित हुआ था? तीन अगस्त 2016 को ये लोकसभा के द्वारा पारित हुआ था। राज्यसभा के द्वारा कब पारित हुआ था? तो राज्यसभा के द्वारा ये आठ अगस्त 2016 को पारित हुआ था, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, जीएसटी बिल पर राष्ट्रपति ने अपनी मंजूरी कब दी थी? तो देखिए जीएसटी बिल पर राष्ट्रपति ने अपनी मंजूरी ये दी थी आठ सितंबर 2016 को। कब दी थी? आठ सितंबर 2016 को ये जीएसटी बिल पर राष्ट्रपति ने अपनी मंजूरी दी थी। ठीक है, बी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, किस संविधान संशोधन के द्वारा भारत में जीएसटी लागू हुआ था? तो देखिए भारत में जो जीएसटी लागू हुआ था वो लागू हुआ था एक सौ एकवां संविधान संशोधन के द्वारा। ठीक है, सी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, भारत में जीएसटी लागू करने का सुझाव किस समिति ने दिया था? तो देखिए भारत में जीएसटी लागू करने का जो सुझाव दिया था वो दिया था विजय केलकर समिति ने। किसने दिया था? विजय केलकर समिति ने दिया था। ठीक है, बी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, भारत में जीएसटी लागू करने वाला अंतिम राज्य कौन सा है? तो देखिए भारत में जीएसटी लागू करने वाला जो अंतिम राज्य है वो है जम्मू कश्मीर राज्य। ठीक है, और जीएसटी लागू करने वाला पहला राज्य कौन सा है? तो देखिए जीएसटी लागू करने वाला पहला राज्य असम है, दूसरा राज्य बिहार है और अंतिम राज्य ये जम्मू कश्मीर है। ठीक है, यहाँ पर डी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, जीएसटी के अंतर्गत कुल कितने प्रत्यक्ष कर को शामिल किया गया है? तो देखिए जीएसटी के अंतर्गत ये कुल सत्रह प्रत्यक्ष कर को शामिल किया गया है। ठीक है, बी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, जम्मू कश्मीर में जीएसटी कब लागू हुआ था? तो देखिए जम्मू कश्मीर में जो जीएसटी लागू हुआ था वो लागू हुआ था पाँच जुलाई 2017 को। कब लागू हुआ था? पाँच जुलाई 2017 को ये जम्मू कश्मीर में जीएसटी लागू हुआ था। ठीक है, बी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, जीएसटी पंजीकरण संख्या में कुल कितने डिजिट यानी नंबर होते हैं? यानी जीएसटी का जो रजिस्ट्रेशन नंबर होता है ये कितने डिजिट का होता है? तो देखिए जीएसटी का जो रजिस्ट्रेशन नंबर होता है ये पंद्रह डिजिट का होता है। ठीक है, ए करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, संविधान में जीएसटी परिषद को कौन से अनुच्छेद में रखा गया है? तो देखिए संविधान में जीएसटी परिषद को ये रखा गया है भारतीय संविधान के अनुच्छेद दो सौ उन्यासी ए में। किस अनुच्छेद में रखा गया है? भारतीय संविधान के अनुच्छेद दो सौ उन्यासी ए में रखा गया है। ठीक है, बी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, जीएसटी परिषद में राज्यों को कितना वोट का अधिकार दिया गया है? तो देखिए जीएसटी परिषद में राज्यों को ये दो तिहाई वोट का अधिकार दिया गया है। ठीक है, सी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, जीएसटी परिषद का अध्यक्ष निम्नलिखित में से कौन होता है? तो देखिए जीएसटी परिषद का जो अध्यक्ष होता है वो होता है वित्त मंत्री। और अभी वर्तमान में वित्त मंत्री कौन है? तो देखिए अभी वर्तमान में वित्त मंत्री ये निर्मला सीतारमन है। ठीक है, बी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, सर्वप्रथम जीएसटी बिल का प्रारूप तैयार करने वाली समिति के अध्यक्ष कौन थे? तो देखिए, सबसे पहले जीएसटी बिल का प्रारूप तैयार करने वाले समिति के जो अध्यक्ष थे उनका नाम था असीम दास गुप्ता। क्या नाम था? असीम दास गुप्ता था। ठीक है, डी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, भारत में जीएसटी का प्रस्ताव कब लाया गया था? तो देखिए, भारत में जीएसटी का जो प्रस्ताव लाया गया था वो लाया गया था सन 2000 में। कब लाया गया था? सन 2000 में लाया गया था। ठीक है, बी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, जीएसटी परिषद की स्थापना निम्नलिखित में से कब हुई थी? तो देखिए, जीएसटी परिषद की जो स्थापना हुई थी वो हुई थी 12 सितंबर 2016 को। कब हुई थी? 12 सितंबर 2016 को ये जीएसटी परिषद की स्थापना हुई थी। ठीक है, ए करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, जीएसटी परिषद के वर्तमान अध्यक्ष निम्नलिखित में से कौन है? तो देखिए, जीएसटी परिषद के जो वर्तमान अध्यक्ष हैं वो है निर्मला सीतारमन। और जीएसटी परिषद का जो अध्यक्ष होता है वो होता है वित्त मंत्री, और अभी वर्तमान में वित्त मंत्री ये निर्मला सीतारमन है। ठीक है, जीएसटी की चोरी करने पर कितने वर्षों का कारावास का प्रावधान किया गया है? तो देखिए, जीएसटी की चोरी करने पर ये पाँच वर्षों का कारावास का प्रावधान किया गया है। ठीक है, सी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, जीएसटी दिवस निम्नलिखित में से किस तिथि को मनाया जाता है? तो देखिए, जीएसटी दिवस जो मनाया जाता है वो मनाया जाता है एक जुलाई को। कब मनाया जाता है? एक जुलाई को मनाया जाता है। ठीक है, ए करेक्ट हो जाएगा। और ग्यारह जुलाई को क्या मनाया जाता है? तो ग्यारह जुलाई को ये विश्व जनसंख्या दिवस मनाया जाता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, जीएसटी निम्नलिखित में से किस प्रकार का कर है? तो देखिए, जीएसटी जो है ये एक अप्रत्यक्ष कर है। ठीक है, बी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, जीएसटी प्रशासन के लिए कौन सा पोर्टल लॉन्च किया गया है? तो देखिए, जीएसटी प्रशासन के लिए ये जीएसटी पोर्टल लॉन्च किया गया है। ठीक है, सी करेक्ट हो जाएगा। जीएसटी बिल को सबसे पहले कहां पर पारित किया गया था? तो देखिए, जीएसटी बिल को सबसे पहले ये पारित किया गया था तेलंगाना में। कहां पर पारित किया गया था? तेलंगाना में पारित किया गया था। ठीक है, डी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, वर्तमान में जीएसटी की दरें कितने प्रकार की है? तो देखिए, अभी वर्तमान में जीएसटी की दरें ये चार प्रकार की है, पाँच प्रतिशत, बारह प्रतिशत, अट्ठारह प्रतिशत और अट्ठाईस प्रतिशत। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, जीएसटी नेटवर्क से जुड़ी भारत की सबसे बड़ी दो आईटी कंपनियां कौन सी है? तो देखिए, जीएसटी नेटवर्क से जुड़ी भारत की सबसे बड़ी दो आईटी कंपनियां, पहली है इन्फोसिस और दूसरी है विप्रो। ठीक है, यहाँ पर ए और बी जो है दोनों करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, उसके बाद यहाँ पर हमारा अगला क्वेश्चन है, ब्रिटिश संसद ने भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम कब पारित किया था? तो देखिए यहाँ पर आपको चार ऑप्शन दिया गया है। ऑप्शन ए जनवरी उन्नीस सौ सैंतालीस में, जून उन्नीस सौ सैंतालीस में, जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस में या फिर अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस में। तो दोस्तों आप इसका आंसर जो है कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं और आप इनमें से कितने क्वेश्चन सही कर पाएँ ये भी कमेंट में बताएं। और चैनल पर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, जो पास वाले घंटे का निशान है उसे भी ऑन कर दें, ठीक है। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching.